Hello students, good morning. आज हम चैप्टर नाइन का थर्ड पार्ट रीड करेंगे। सेकंड पार्ट में हमने रीड करा था humans being have five sense organs. They are the eyes, nose, ears, skin and tongue. Eyes help us to see, nose help us to smell, ears help us to hear, tongue help us to taste, skin help us to feel. And skin is the largest sense organ of our body because the skin covers our whole body. जो स्किन है वो हमारा लार्जेस्ट सेंस ऑर्गन है क्योंकि वो हमारी पूरी बॉडी को कवर करके रखती है। सो आपको समझ आ गया होगा। Let start today's video. Pawan uncles, today I learned that I cannot see without my eyes, taste without my tongue, smell without my nose, hear without my eye, ears and feel without my skin. These sense organs are very important to me. I should take good care of them. Pawan बोलता है, अंकल आज मैंने सीखा कि हम बिना आँखों के देख नहीं सकते, बिना टंग के टेस्ट नहीं कर सकते, स्मेल नहीं कर सकते, अगर ईयर्स ना हो तो सुन नहीं सकते, स्किन ना हो तो फील नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। सेंस ऑर्गन्स बहुत ज़रूरी हैं मेरे लिए, मुझे इनका ध्यान रखना चाहिए। Some children may not be able to see, hear or speak. This may be because they were born that way or a situation caused it. कुछ बच्चे होते हैं जो कि देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते और बोल नहीं सकते, क्योंकि वे या बॉर्न मीन्स जन्म, वो जन्म से ही या तो ऐसे होते हैं कि वो सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते, या उनके संग कुछ सिचुएशन कॉज हो जाती है, यानी कि सिचुएशन मीन्स परिस्थिति, कॉज मीन्स वजह। कुछ परिस्थिति की परिस्थिति की वजह से वह, जैसे कि उनके संग या तो कभी कोई एक्सीडेंट हो गया हो या कोई चोट लग गई हो, उसकी वजह से भी वह देख नहीं सकता, बच्चा सुन नहीं सकता या बोल नहीं सकता। It is important to respect them and know that the rest of their sense organ will be sharper and work well. तो हमें ऐसे बच्चों का रेस्पेक्ट करना चाहिए, ना कि हमें उनका मजाक बनाना चाहिए। और हमें ये जानना चाहिए कि उनके जो और दूसरे सेंस ऑर्गन्स हैं वह अच्छे से और तेज़ी से काम करते हैं। It is important to take care of the parts of our body, not just our sense organs. ये ज़रूरी है कि हमें अपने बॉडी के सारे पार्ट्स का ध्यान रखें, ना कि सिर्फ सेंस ऑर्गन्स का। हमें अपने बॉडी के सारे पार्ट्स का ध्यान रखना चाहिए। How do I take care of them? मुझे अपनी बॉडी के पार्ट्स का कैसे ध्यान रखना चाहिए? List some ways to take care of our body parts, share it in class. List बनाओ कुछ वेज का जिससे कि वेज की जिससे आप अपनी बॉडी पार्ट्स का ध्यान रख सकते हैं। लाइक जैसे we should not use mobile, laptop and TV because it harm our eyes. हमें ज़्यादा मोबाइल, लैपटॉप का यूज़ नहीं करना चाहिए और ना ही ज़्यादा टीवी देखना चाहिए। सेकंड है we should take bath daily to avoid germs on skin. हमें रोज़ नहाना चाहिए ताकि हम जर्म्स से अपनी स्किन को बचा सकें। थर्ड है we should brush our teeth two times a day.
और कीप our mouth clean. हमें कम से कम दो बार ब्रश करना चाहिए दांतों पर, जिससे कि हमारे दांत साफ रहें। फोर्थ है we should eat and drink clean food and mouth to remain healthy, else we will fall sick. हमें साफ पानी पीना चाहिए, साफ खाना खाना चाहिए ताकि हम स्वस्थ और बीमार ना पड़े। फाइव है we should cut our nails regularly so that germs does not reach inside our body. हमें अपने नेल्स भी टाइम टू टाइम काटते रहना चाहिए ताकि आपके बॉडी के अंदर नेल्स के ज़रिए जर्म्स ना पहुँचे। और आप भी कुछ वेज सोचिए और मुझे डाउट क्लास के अंदर बताइए। पेज करिए page number forty five. Thank you uncle Rajesh, I have learned how important every parts of my body is. I will take good care of my body. Pawan बोलता है थैंक यू राजेश अंकल, मैंने आज सीखा कि हर बॉडी पार्ट्स का ध्यान रखना कितना ज़रूरी है। अब मैं अपनी बॉडी का अच्छे से ध्यान रखूँगा। अब हम ये एक्टिविटी करेंगे। Pawan went home. He observed his younger brother Karan doing some things. Pawan अपने घर वापस गया और उसने देखा कि उसका छोटा भाई करण कुछ काम कर रहा है। What is Karan doing? Karan क्या कर रहा है? So Karan is running with his dog. Karan अपने डॉग के साथ दौड़ रहा है। तो आप यहाँ पे राइट करिए Karan is running with his dog. Which part of the body is most used in doing this action? Body का कौन सा पार्ट वो सबसे ज़्यादा यूज कर रहा है करण? सो, यहाँ पे क्या आएगा? हम भागते किससे हैं? किससे भागते हैं? लेग्स से। सो, यहाँ पे लिखिए आप legs, L E G S, legs. Karan touched his food right after he touched the dog. It is, is it healthy for Karan to do so? Circle your response. Yes या नो।
करण ने अपना फूड छुआ जस्ट उस डॉग को टच करने के बाद। क्या ये हेल्दी आदत है करण के लिए? अपने रेस्पॉन्स पर सर्किल करें। तो बताइए ये सही है या गलत है? तो ये गलत बात है। ऐसे डॉग को टच करने के बाद फूड को टच करना, इससे जर्म्स हमारी बॉडी के अंदर जाएंगे। तो यहाँ पे इस, ये क्या है, गलत बात है। तो इस पे काय पे सर्किल करेंगे अपन, नो पे सर्किल करेंगे। Tell your teacher what Karan should do before touching the food. अपने टीचर को बताएं कि करण को क्या करना चाहिए अपने फूड को टच करने से पहले। तो क्या करना चाहिए, तो आप यहाँ पे लिखिए he should wash his hands with soap before touching the food. So Karan को अपने हैंड को वॉश करना चाहिए फूड को टच करने से पहले हमेशा। Karan then went to the kitchen. Karan फिर किचन में जाता है। The food is smelling good. और करण बोलता है खाने की बहुत टेस्टी स्मेल आ रही है। Which sense organ did Karan just use? कौन सा सेंस ऑर्गन करण ने यूज किया जिसे उसे स्मेल आई? हमें स्मेल कैसे आती है? नोज से। तो आप यहाँ पे लिखिए N O S E, nose. Make a list of clean and healthy habits, observe and record if the members of your family are following them. एक लिस्ट बनाओ क्लीन और हेल्दी हैबिट्स की और फिर ध्यान से देखो कि आपकी फैमिली में कौन-कौन उन हैबिट्स को फॉलो करता है। लाइक जैसे we should drink clean water, हमें हमेशा साफ पानी पीना चाहिए। We should wash our hands when we Come home from outside. हमें अपने हाथ धोने चाहिए जब हम बाहर से आए घर के अंदर। We should wear mask when we go outside. जब हम बाहर जाएं तो हमें मास्क पहनकर जाना चाहिए। We should wash hands before eating and touching food. हमें खाना छूने और खाने से पहले हैंड वॉश करने चाहिए। पेज करिए page number forty six. Complete the mind map. हम ये अब माइंड मैप को कंप्लीट करेंगे। Sense organs and their uses. List the sense organ here. अपने कौन से सेंस ऑर्गन्स है हमको यहाँ पे फिल करने, कौन कौन से हमने रीड करे थे। Eyes, E Y E S eyes, N O S E nose, E A R S ears, T O N G U E tongue, S K I N skin. हमने फाइव सेंस ऑर्गन्स रीड करे थे। External parts of the body. External मतलब बाहरी जो बॉडी पार्ट्स होते हैं। List a few external body parts here. हमें यहाँ पे कुछ एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स के नाम राइट करने हैं। तो वो कौन कौन से हमने रीड करे थे? H A N D S hands, L E G S legs, M O U T H mouth, E Y E S eyes, N O S E nose. Taking care of external body parts. List two ways to take care of body parts. Parts of the body, कौन सा पार्ट्स करें हम? M O U T H mouth. Ways to take care of it. अब हमको इसका दो तरीके बताने टेक केयर के। तो फर्स्ट है brushing teeth regularly. B R U S H I N G T double E T H teeth, R E G U L A R L Y regularly. हमें टीथ पे रेगुलरली रोज ब्रश करना चाहिए।
सेकंड लिखेंगे rinsing the mouth after every meal. हमें खाना खाने के आफ्टर रिंसिंग मीन्स धोना, कुल्ला करना चाहिए। Thank you and have a nice day.